आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है कार्यक्रम जिले की चिट्ठी। आज आप सुनेंगे अशोकनगर जिले की चिट्ठी। आलेख नीरज शुक्ला का, वाचक पूर्वा त्रिवेदी। अशोकनगर जिले में कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। तापमान 4 से 5 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है। जिले में माहौट गिरने से सर्दी में वृद्धि हुई है। जिले में विगत दिनों भारी ओलावृष्टि भी हुई है। किसानों की धनिया, सरसों, चना, गेहूँ, मसूर की फसल को नुकसान हुआ है। ओलावृष्टि से पक्षियों की भी मृत्यु हुई है। अशोकनगर कलेक्टर उमा महेश्वरी ने ओला प्रभावित क्षेत्रों के सर्वे कार्य के लिए टीम का गठन किया है। टीम सर्वे कार्य कर रही है। ओलावृष्टि को लेकर पीएचई राज्य मंत्री बृजेंद्र सिंह यादव ने मुंगावली विधानसभा के ग्रामीण अंचल तथा अशोकनगर विधायक जजपाल सिंह जज्जी ने ओला प्रभावित गाँव का दौरा किया और अधिकारियों को शीघ्र सर्वे कराकर उचित मुआवजा दिलाने के निर्देश दिए। जिला मुख्यालय पर कल 12 जनवरी स्वामी विवेकानंद की जयंती युवा दिवस के अवसर पर स्कूलों में सूर्य नमस्कार का आयोजन होगा। यह आयोजन रेडियो प्रसारण तथा ऑनलाइन माध्यम से किया जाएगा। वहीं जिला स्तरीय रोजगार मेले का आयोजन किया जाएगा। रोजगार मेले में निजी क्षेत्र की लगभग दो दर्जन कंपनियाँ बेरोजगार युवाओं का चयन करेंगी। कंपनियों द्वारा बेरोजगार युवकों को मौके पर ऑफर लेटर प्रदान किए जाएँगे। अशोकनगर कलेक्टर उमा महेश्वरी ने बताया कि रोजगार मेले को लेकर टीम गठित की गई है तथा अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। अशोकनगर में शासन की जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी देने के लिए नगरपालिका द्वारा वार्डों में शिविरों का आयोजन किया जा रहा है, जिसके माध्यम से आम लोगों को शासन की जन कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी जा रही है। जिले में भी कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर स्वास्थ्य विभाग द्वारा प्रतिदिन सैंपलिंग की जा रही है। विगत दिनों 15 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए किशोर किशोरियाँ टीकाकरण अभियान का शुभारंभ गुना सांसद डॉक्टर डॉक्टर केपी यादव तथा अशोकनगर विधायक जजपाल सिंह जज्जी ने किया। जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर नीरज छारी ने बताया कि जिले में एक सौ उनहत्तर स्कूल और उनचालीस हजार एक सौ सत्तासी बच्चे टीकाकरण के लिए चिन्हित किए गए हैं। स्कूलों में जाकर बच्चों को वैक्सीनेशन के टीके लगाए जा रहे हैं। स्कूलों में जाकर बच्चों को वैक्सीन स्कूलों में जाकर बच्चों का टीकाकरण किया जा रहा है। प्रतिदिन दस हजार टीके लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। वहीं 60 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को डॉक्टर की सलाह पर वैक्सीन का तीसरा डोज लगाना प्रारंभ हो गया है। कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर कलेक्टर उमा माहेश्वरी ने दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसमें सार्वजनिक स्थलों पर मास्क पहनना अनिवार्य किया गया है। जिले के नगरीय एवं ग्रामीण क्षेत्रों में समस्त प्रकार के हाट बाजार, मेले पूर्णतः प्रतिबंधित किए गए हैं। विवाह आयोजनों में भी दोनों पक्षों को मिलाकर 250 लोगों को आने की अनुमति होगी। वहीं अंतिम संस्कार व उठावने में 50 से अधिक लोग नहीं पहुंच सकेंगे। उल्लंघन करने वालों पर फाइन तथा दुकानदारों पर 500 से हजार रुपए का जुर्माना लगाने के निर्देश दिए गए हैं। वहीं जिले में कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर रोको टोको अभियान भी चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत मास्क का उपयोग नहीं करने वाले लोगों के चालान नगर पालिका द्वारा बनाए जा रहे हैं। अशोकनगर में भी स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है, जिसके अंतर्गत शहर में गंदगी फैलाने वाले और पॉलीथिन में सामान बेचने वालों के खिलाफ नगर पालिका द्वारा सख्त कार्रवाई की जा रही है। विगत दिनों नगर पालिका ने कार्रवाई करते हुए लगभग 10 किलो 50 माइक्रोन से कम की पॉलीथिन जब्त की है तथा लगभग ढाई हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। जिले में आगामी 23 जनवरी से पल्स पोलियो अभियान प्रारंभ होगा। तीन दिन के इस अभियान में एक लाख संतावन हजार छह सौ पचपन बच्चों को दवा पिलाने के लिए चिन्हित किया गया है। वहीं 24 व 25 जनवरी को घर घर जाकर पोलियो की दवा पिलाई जाएगी। विगत दिनों केंद्रीय उड्डयन मंत्री तथा राज्यसभा सांसद ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अशोकनगर का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने आम सभा को संबोधित करते हुए कहा कि केंद्र की मोदी सरकार आम नागरिकों के सर्वांगीण विकास के लिए कृत संकल्पित है, इसलिए देश में कोरोना संक्रमण से बचाव को लेकर सफल टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। गौरतलब है कि श्री सिंधिया मंत्री बनने के बाद अशोकनगर के दौरे पर पहली बार आए थे। जिले से निकलकर कोटा बीना के बीच चलने वाली मेमो ट्रेन विगत दिनों विगत दिनों पुनः प्रारंभ की गई है। इस ट्रेन के प्रारंभ होने से व्यापारियों तथा कोटा आने वाले विद्यार्थियों को काफी सुविधा मिलेगी। ये ट्रेन सुबह साढ़े आठ बजे कोटा से रवाना होकर कोटा से रवाना होकर शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट पर बीना पहुंचेगी। वहीं बीना से गाड़ी सुबह साढ़े दस बजे रवाना होकर शाम छह बजकर पचास मिनट पर कोटा पहुंचेगी। लॉकडाउन के चलते रेल विभाग द्वारा इसे बंद कर दिया गया था। जिले में भी सर्वाधिक वितरण अशोकनगर जिले में भी सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत वितरण होने वाले राशन का वितरण एक मुश्त किया जाएगा। जिला खाद्य अधिकारी ने बताया कि जनवरी फरवरी माह का राशन एक मुश्त कंट्रोल से वितरित किया जाएगा। और जिले के प्रत्येक गांव में स्वच्छ जल पहुंचाने की तैयारी चल रही है। पीएचई राज्य मंत्री बृजेंद्र सिंह यादव ने बताया कि राजघाट होम मल्टीविलेज इसी के साथ अशोकनगर जिले की चिट्ठी समाप्त हुई। अनुमति दीजिए, नमस्कार।